अरे तुम कब आ गए भाई? भाई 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 वीडियो स्टार्ट हो गई है। तो यार मौसम भी अच्छा है, दस्तूर भी अच्छा है, तो मैंने सोचा क्यों ना यार आज अपन techno gamerz की दो गाड़ियों को कंपेयर कर लें। पहली है, आपको पता है थंबनेल में तो तुमने देख लिया होगा, पहली गाड़ी है हमारी बेंटले और दूसरी गाड़ी है हमारी मर्सिडीज़ की जी वैगन। दोनों ही गाड़ियां बहुत ही अच्छा परफॉर्म करती हैं और उन्हीं गाड़ियों को लेने के लिए यहाँ पर मैं पीडीएम आया था। अभी पीडीएम में अपने को कोई भी गाड़ी नहीं दिख रही, तो मुझे लगता है कि लास्ट बार की तरह अपने को दोनों की दोनों गाड़ियां ना रैंप के ऊपर मिलने वाली हैं। तो यार आज अपन दोनों गाड़ियों के ऊपर काफ़ी सारे टेस्ट करने वाले हैं और ये बाइक भी एकदम सेम टू सेम लग रही है। H2 नहीं H2 जैसी तो नहीं है, खैर मेरी ये बाइक तो एकदम बेस्ट है। फिलहाल अभी जल्दी से चलते हैं अपने पहले टेस्ट को करने के लिए और आपको पता है हमारा पहला टेस्ट होता है रैंप टेस्ट। तो यार आज अपन लॉस सैंटोस की सबसे बड़ी बिल्डिंग पे जाएंगे, जहां पर हमेशा अपन जाते हैं मेज बैंक बिल्डिंग, और वहां से अपन 2-3 बार रैंप टेस्ट करेंगे और भी काफ़ी टेस्ट होने वाले हैं। तो यार अगर अब तक तुमने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को भी लाइक कर दो। और आज की वीडियो का एम रखते हैं एटलीस्ट यार 500 लाइक्स का, तो यार इतने लाइक्स तो तुम करवा ही सकते हो इजीली। तो ओके गाइस, मैं मेज बैंक बिल्डिंग के ऊपर आ चुका हूँ और यहाँ पर हमारी दोनों की दोनों गाड़ियाँ डिलीवर हो चुकी हैं और एक साइड हमारी गाड़ी खड़ी है जी वैगन और दूसरी साइड है बेंटले। देखते हैं कि दोनों में से कौन सी गाड़ी सबसे अच्छा परफॉर्म करेगी। और ये बेंटले की लुक तो कुछ ज़्यादा ही अच्छी आ रही है, बाहर से तो अच्छी है और अंदर से इसका इंटीरियर भी देखो गाइस, भाई इसकी ये जो सनरूफ है ना ये सबसे मस्त लगी मेरे को, मतलब पूरी की पूरी सनरूफ है इस गाड़ी के अंदर, इसका तो कोई कंपैरिजन नहीं है। खैर ऐसी बात नहीं यार, जी वैगन के अंदर भी अपने को सनरूफ देखने को मिलती है और ये गाड़ी भी एकदम आउटस्टैंडिंग है और इसकी परफॉर्मेंस का भी कोई जवाब नहीं है। अंदर से तुम इंटीरियर देखो गाइस, खैर यार सनरूफ और इंटीरियर इसका भी काफ़ी अच्छा है और इसके अंदर जो सामने वाली साइड पे स्क्रीन लगी है ना, सबसे बेस्ट तो मेरे को इस गाड़ी में यही लगी। तुम भी मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ कि यार दोनों में से तुम्हारी फेवरेट कार कौन सी है। तो पहले अपन बेंटले का टेस्ट करने वाले हैं और देखते हैं कि बेंटले कैसे परफॉर्म करेगी। पर्सनली बोलूँ तो यार बेंटले मेरे को बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो यार मैंने बेंटले को उतार दिया है रैंप के ऊपर। ऑलमोस्ट इसने 150 की स्पीड पकड़ ली है, 200 क्रॉस कर दिया और ये ऑलमोस्ट 300 पे जंप करने जा रही है और हमारी गाड़ी जंप कर चुकी है। अभी देखते हैं कि ये गाड़ी कहाँ तक जाएगी। मुझे लगता है कि ये वाला बैरियर, हाँ तो गाइस इसने इतना अच्छा तो परफॉर्म नहीं किया जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था। खैर कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसको अभी अपन जी वैगन से कंपेयर करेंगे और फिर देखेंगे कि यार कौन सी गाड़ी की परफॉर्मेंस एकदम बेस्ट है। अभी के लिए तो यार ये गाड़ी भी इतना बुरा परफॉर्म नहीं करी, पर ठीक है यार, बेंटले से इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट कर भी नहीं सकते। अभी जल्दी से मैं दोबारा से इसको ऊपर लेके चलता हूँ और इसके ऊपर अपन एक और टेस्ट करने वाले हैं जो कि है उल्टा रैंप टेस्ट। तुमने ये रैंप टेस्ट बिल्कुल भी सुना नहीं होगा क्योंकि यार इसको मैंने खुद इन्वेंट किया। अभी अपन रैंप से उल्टा जाने वाले हैं और देखते हैं कि यार दूसरी साइड ये गाड़ी चढ़ पाएगी या फिर नहीं।
ऑलमोस्ट यार अपन ने 150 की स्पीड तो यहाँ पर भी क्रॉस कर लिया है और यहाँ से मैंने जंप कर दिया। अभी अपन FBI building के ऊपर तो नहीं चढ़ पाए, पर देखना है कि यार ये गाड़ी एकदम स्ट्रेट लैंड हो पाती है या फिर नहीं। और ऑलमोस्ट मैं लैंड होने वाला हूँ और इज्जत का फलूदा हर बार होता है, खैर कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसको अपन ऊपर लेके चलते हैं और दूसरी गाड़ी का भी टेस्ट करते हैं। तो ओके यार ये मैं बेंटले को ऊपर लेके आ चुका हूँ। इसकी टॉप स्पीड तो ऑलमोस्ट यार मुझे लगता है कि 300 को क्रॉस करने वाली थी, पर अब देखते हैं कि यार ये हमारी जी वैगन की टॉप स्पीड क्या होगी। तो चलो गाइस इसको मैं रैंप पे लेके आ चुका हूँ और ये मैंने गाड़ी को जंप करवा दिया और ऑलमोस्ट यार इसने 150 की स्पीड तो मिनटों में पकड़ ली है और ऑलमोस्ट 300 भी क्रॉस कर दिया और 350 पे इसने जंप कर दिया। मुझे तो लग रहा है कि यार ये गाड़ी काफी आगे जाएगी। ओ my God, तुम देख रहे हो इसने तो यार ऑलमोस्ट ये बैरियर क्रॉस कर दिया और ये खंबा भी गया। गाड़ी को थोड़ी बहुत चोट पहुंची है, पर गाइस इसने ये वाला एकदम कंपटीशन जीत लिया है, पर इससे एक्सपेक्ट नहीं किया था गाइस। इस गाड़ी ने तो यार एकदम बेस्ट परफॉर्म किया। अभी जल्दी से चलते हैं दोबारा से रैंप पे और इस गाड़ी का भी यार अपन उल्टा टेस्ट कर लेते हैं। तो चलो गाइस मैं रैंप पे आ चुका हूँ। अब इस गाड़ी को भी अपन रैंप से उल्टा ले जाएंगे और देखेंगे कि यार ये गाड़ी कहाँ तक जाएगी। मुझे लगता है कि ये इस वाले टेस्ट के अंदर भी अच्छा ही परफॉर्म करेगी। ऑलमोस्ट यार इसने 200 की स्पीड पकड़ लिया और ऑलमोस्ट ये हमारी गाड़ी जंप कर चुकी है। अभी यार इसने FBI building cross कर दी और ये रोड पे लैंड हो पाएगी या फिर नहीं। अगर इसने रोड पे लैंड कर दिया तो यार ये वाला कंपटीशन तो ये गाड़ी जीत जाएगी। खैर कोई दिक्कत नहीं, ऐसे बड़े बड़े देशों में छोटी छोटी हरकतें होती रहती हैं और एक गाड़ी की हालत कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो गई है। तो चलो गाइस मैं दोबारा से रैंप पे आ चुका हूं और अब आपको एक सरप्राइज मिलने वाला है जो कि यार आपने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। अभी यार अपन ना एक ऐसी गाड़ी का टेस्ट करने वाले हैं जो कि techno gamerz की है। तो ओके गाइस ये आ चुकी है पुलिस की लैम्बोर्गिनी जो कि यार techno gamer ने खुद चुराई थी। आपको पता है इसकी भी टॉप स्पीड बहुत ज़्यादा है। अभी अपन इसको भी रैंप से पास करेंगे और देखेंगे कि इसकी टॉप स्पीड कितनी है। ऑलमोस्ट मैंने रैंप पे उतार दिया और इसने भाई उतरते ही 300 की स्पीड पकड़ लिया और ये हमारी गाड़ी जंप करने जा रही है। भाई इज्जत का फलूदा मेरे साथ ही क्यों होता है? अभी ये तो इसने बिल्कुल ही नो वर्ड्स गाइस। खैर मैंने इससे इतना तो एक्सपेक्ट नहीं किया था यार, लैम्बोर्गिनी है यार, थोड़ा तो अच्छा परफॉर्म करती। मुझे लगता है कि techno gamerz की जो दोनों गाड़ियां ना वो ही अच्छा परफॉर्म कर सकती हैं। पर गाइस रुको रुको रुको, अभी भी यार काफ़ी ज़्यादा टेस्ट बचे हैं और भी टेस्ट अपन करने वाले हैं। तो एक और टेस्ट करने के लिए मैं जल्दी से एयरपोर्ट जा रहा हूँ। आपको पता है हर बार की तरह यार वहाँ पर अपन गाड़ियों की रेस करेंगे और देखेंगे कि यार दोनों में से कौन सी गाड़ी सबसे अच्छा परफॉर्म करती है। तो चलो गाइस मैं एयरपोर्ट पहुंच चुका हूं और बैनी क्या बात है भाई, बड़ा अमीर हो गया है, मतलब प्लेन में आ रहा। नहीं नहीं ये बैनी का तो नहीं होगा, खैर इतना अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए।
और गाड़ियां देखनी चाहिए यार, बैनी दोनों की दोनों गाड़ियां लेके आने वाला था, वही मेरे साथ रेस करने वाला है। तो ओके गाइस, हमारी ये दोनों की दोनों गाड़ियां एकदम परफेक्टली यहाँ पर आ चुकी हैं। और ये दूसरी गाड़ी I think Jimmy ही लेके आया होगा, और तो कोई यहाँ पर है नहीं है। तो मैं जल्दी से पहले ये बैनी से मिलता हूँ और रेस अपन स्टार्ट करते हैं। फिलहाल मैंने बैनी से मिल लिया और ये बोल रहा है कि ये बेंटले में नहीं बैठेगा, बेंटले मेरे को ही ड्राइव करनी पड़ेगी। तो जल्दी से मैं बेंटले में बैठता हूँ और यहाँ से अपन रेस स्टार्ट करते हैं। तो गाइज यार यहाँ पर बाजी पलट चुकी है, मैंने जी वैगन ही लिया है क्योंकि यार मुझे पता है कि इस रेस के अंदर भी जी वैगन जीतने वाली है। और तुम देख रहे हो मैं बात कर रहा हूँ और यहाँ पर बैनी ने स्पीड उठा दी। खैर कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको पता है जी वैगन ही इस रेस के अंदर जीतने वाली है। और यहाँ पर भी जी वैगन ने क्या स्पीड उठाई है, ओ my God guys, देख रहे हो यार ऑलमोस्ट मैंने जस्ट इसका हाफ ही क्लच दबाया था और अपन रेस जीत चुके हैं। पर कुछ गड़बड़ हुई है, मुझे लगता है कि बैनी से वो गाड़ी चलाई नहीं गई होगी। तो एक बार दोबारा से यहाँ से रेस कर लेते हैं और देखते हैं कि इस रेस के अंदर कौन जीतेगा। तो ओके गाइस, मैं रेस करने के लिए दोबारा आ चुका हूँ और हमने रेस स्टार्ट कर दिया। यहाँ पर एक प्लेन भी है, प्लेन के नीचे से मैंने गाड़ी निकाल ली और अब की बार तो बैनी ने भाई क्या स्पीड उठाई है गाइस। हेलो, अबे बैनी कहाँ जा रहा है? तो गाइस मुझे नहीं लगता कि यार मैं इस बार जीत पाऊंगा, पर अभी मैंने बूस्ट लगा दिया और ये मैं जीत चुका हूँ। गाइस इस गाड़ी का जो बूस्ट है ना एकदम परफेक्ट काम करता है। तुम भी मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना कि यार ये वाली गाड़ी का बूस्ट कैसे काम करा। तो यार मुझे लगता है कि इस वाले टेस्ट के अंदर भी हमारी जी वैगन विनर बन चुकी है, पर एक लास्ट टेस्ट रहता है, उसके अंदर जो भी गाड़ी जीतेगी वो विनर बन जाएगी। तो जल्दी से इस गाड़ी में बैठते हैं और निकलते हैं हमारे तीसरे टेस्ट में। पर वो जो तीसरा टेस्ट है वो एकदम सस्पेंस होने वाला है, उसके अंदर तुम्हें बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। मैं मजाक नहीं कर रहा, ये बात सच्ची में सच है। तो ओके गाइस, मैं फाइनली एक और रैंप पे आ चुका हूँ, हमारी दोनों गाड़ियाँ भी आ चुकी हैं। पर एक मिनट गाइस, ये नॉर्मल रैंप नहीं है, इस रैंप के अंदर एक सस्पेंस है जो कि तुम्हें एक मिनट के अंदर अंदर पता लग जाएगा। तो यार ये मैंने ड्रोन ऑन कर लिया, तुम्हें ये रैंप एकदम नॉर्मल लग रहा होगा, पर गाइस ऐसा नहीं है। ये रैंप बहुत ही लंबा है और इस रैंप के अंदर एक सस्पेंस ये है कि यार गाड़ी जहाँ से जाके जंप करेगी ना, सामने वाली साइड पे जो तुम रिवर देख पा रहे हो, अगर इसको ये क्रॉस करती है तभी यार अपन उस गाड़ी को विनर बोलेंगे। तो पहले मैं ये जी वैगन लेके चलता हूँ। तो चलो गाइस, हमारी जी वैगन ने स्पीड पकड़ ली है ऑलमोस्ट 100 की। अभी देखते हैं कि ये कैसा परफॉर्म करती है, पर अभी मैं इसकी ज़्यादा स्पीड नहीं उठा रहा, मुझे लगता है कि यहाँ से गाड़ी गिर सकती है। लास्ट टाइम भी ऐसे ही हुआ था, पर यहाँ पर ऑलमोस्ट हमारी गाड़ी की स्पीड हो चुकी है 300 और ये मुझे लगता है कि 400 भी क्रॉस कर देगी। रैंप एंड होने वाला है और यहाँ से हमारी गाड़ी ने जंप कर दिया।
ये रिवर को क्रॉस I think नहीं कर पाएगी, ये मिड में ही लो होने वाली है, मुझे पता था, पर ये थर्ड वाली शिप को तो क्रॉस कर गई। तो गाइस जी वैगन से जो हमने एक्सपेक्ट किया था वो तो बिल्कुल भी नहीं हो पाया, पर देखते हैं कि बेंटले हमारे यार एक्सपेक्टेशन पे खरी उतर पाती है या फिर नहीं। वैसे होना तो चाहिए गाइस, क्योंकि यार बेंटले भी काफ़ी पावरफुल गाड़ी है और लग्जरी गाड़ी तो है ही है। खैर techno gamer के हाथ इसके ऊपर लगे हैं तो सबसे अच्छी परफॉर्म करेगी। और अभी अपन जाने वाले हैं डायरेक्टली उस रिवर को पार करने के लिए। स्पीड हमारी हो चुकी है 400 क्रॉस और यहाँ पर ये 500 भी क्रॉस करने वाली है और ये रैंप से क्रॉस करके मुझे लगता है कि ये रिवर को क्रॉस करेगी पक्का गाइस। मुझे पता है कि यार ये गाड़ी पक्का यार इस टेस्ट के अंदर तो पास होने वाली है, बाकी इसने रैंप चाहे अच्छे क्रॉस ना करे हो, पर इसके अंदर यार ये वाली गाड़ी एकदम परफेक्टली लैंड हो चुकी है और इस वाले टेस्ट के अंदर हमारी एक गाड़ी एकदम अच्छा परफॉर्म करके विनर बन चुकी है। तो गाइस तुम बताओ यार तुम्हारे अकॉर्डिंग कौन सी गाड़ी विनर बनी? मेरे अकॉर्डिंग तो यार दोनों टेस्ट के अंदर दोनों ही गाड़ियां बहुत अच्छा परफॉर्म करी हैं। तो यार इस वीडियो के अंदर तुम्हें मज़ा आया या फिर नहीं, जल्दी से मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। तो चलो गाइस आज की वीडियो यहीं पर एंड करती हैं। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और घंटा आइकन दबा देना। खुश रहो, अब बाद में मिलते हैं अगली वीडियो में।